अपना टाइम भी आएगा के सब ये एपिसोड्स देखें बिलकुल मुफ्त सिर्फ जी फाइब पर अभी आप डाउनलोड करें किसी गलत फेहमी में मत रहना दीदी मैं जादा दिनों के लिए नौकरानी नहीं बनी हूँ हुकुम ने कहा ना ये नाटक उनके मा पिताजी के चले जाने तक का है हमें कोई फर्द भी नहीं बढ़ता जब हमारे पती इस लायक नहीं कि हम उनसे कोई उमीद करें तो तुमसे थो हम क्या ही उमीद करेंगे बढ़िया है यही सोच आगे भी रखियेगा क्योंकि आपके घर और आपके पती पे चंपा का राज चलेगा नननी बेटा 次 मूमीजी आपल तुम छोड़ो मैं कर देती यहां रहीं नहीं इस देखिये रो हम अखेले कितना कम करोगे तुम नहीं ममीजी हम हम मैनेज कर लेंगे यह अभी हो जएगा इसे थो तुम मैनेज कर लोगी और लेकिन तुम्हारा रिष्टा उसे कैसे सम्हालोगी अब नहीं ममीची जय और हम तो हम साफमन के लोग जोट नहीं बोल पाते हैं हम जानते हैं जय और तुमारा रिष्टा कुछ ठीक नहीं चल रहा है क्योंकि जब मैंने उस लड़की के बारे में जय को पूछा तो वे एक सेकंड के लिए उगपरा गया था तब ही मैं समझ गई थी कि कुछ तो कड़ पड़ है कई सालों पहले यही गपराहट मैंने जय के पापा की चेहरे पर दे की थी आज जिन हालातों से तुम गुजर रही हो कभी मुझे भी उनसे लड़ना पड़ा था मगर तुम तो आज के समानी की लड़की हो ना तो तुम भी क्या वही कलती करोगी जो मैंने कई सालों पहले की थी तो लड़ो बेटा लड़ो अपने रि हार को गले लगाना है बाहर वली चाहे जो कुछ भी बोले अपना पती अपना होता है तुम सोच रही होगे कि हम जय को क्यो नहीं समझाते पर मैं समझा भी दू तो क्या मेरे जाने के बाद तुमारा रिष्टा क्या ठीक रहेगा नहीं इसलिए जो कुछ भी करना है तुमे ये चादर तुमारे रिष्टे के बीच में आई हुई वो दूसरी औरत है तो लगा दो अपना दम और पहुचा दो उसे उसकी सही जगे पर अब तुम जानती हो तुमें क्या करना है अपना टाइम भी आएगा के सब ये एपिसोड देखें बिलकुल मुफ्त सिर्फ जी फाइब पर अभी आप डाउनलोड करें